हेलो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है कार्तिक और आप देख रहे हैं K tech monitor. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने YouTube channel को verify kaise kare. हाँ दोस्तों, अगर आप नया YouTube channel create किए हैं और आप अपने YouTube channel को verify नहीं किए हैं तो दोस्तों आप अपने वीडियो में कस्टम थंबनेल नहीं लगा पाएंगे। एंड दोस्तों अपने YouTube channel में छः से सात मिनट से ऊपर के वीडियो को अपलोड नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल्स में बताऊँगा। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिएगा एंड दोस्तों इस वीडियो को लाइक शेयर एंड इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। एंड दोस्तों चलिए आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों ऊपर की ओर कोने में यहाँ पर आपको थ्री बिंदी देखने को मिलेगा, उसमें यहाँ पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको डेस्कटॉप साइड में यहाँ पर टिक मार्क लगा लेना है। दोस्तों इससे क्या होगा कि आपके मोबाइल के डेस्कटॉप कंप्यूटर की तरह खुलेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर यूट्यूब एप्लीकेशन देखने को मिलेगा, उसमें यहाँ पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा लोडिंग लेगा, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर खुलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा नेटवर्क का प्रॉब्लम है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए फाइनली खुल के आ गया है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको जूम इन करके दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पर देखिए आपके YouTube channel का लोगो देखने को मिलेगा, उसमें यहाँ पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, उसमें यहाँ पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए आपके YouTube channel का नेम एंड यहाँ पर लोगो देखने को मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको चैनल स्टेटस एंड फ्यूचर पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा लोडिंग लेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए वेरीफाई का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों अगर आप अपने चैनल को वेरीफाई नहीं किए हैं तो दोस्तों यहाँ पर देखिए इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए कस्टम थंबनेल not enable, यानी कि दोस्तों मेरा चैनल वेरीफाई नहीं हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पर वेरीफाई करने के लिए आपको यहाँ पर वेरीफाई पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा लोडिंग लेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए थोड़ा सा जूम इन करके दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पर देखिए सेलेक्ट योर कंट्री, यहाँ पर आपका कंट्री ऑलरेडी सेलेक्ट होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको text me the verification code पर यहाँ पर टिक लगा देना है। इससे क्या होगा कि दोस्तों आपके मोबाइल में वेरिफिकेशन कोड जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर अपने मोबाइल नंबर को टाइप कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर को जल्दी से टाइप कर लेता हूँ। टाइप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके मोबाइल में छः डिजिट का वेरिफिकेशन कोड जाएंगे, यानी कि दोस्तों यहाँ पर आपको वेरिफिकेशन कोड को यहाँ पर टाइप कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर टाइप कर लेता हूँ। टाइप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर लोडिंग लेगा एंड दोस्तों यहाँ पर देखिए मेरा चैनल वेरीफाई हो गया है। तो दोस्तों चलिए वहाँ पर आपको दिखाता हूँ।
तो दोस्तों यहाँ पर देखिए यहाँ पर वेरीफाई नहीं दिख रहा है, यानी कि दोस्तों यहाँ पर वेरीफाई हो गया है, मगर दोस्तों यहाँ पर तुरंत वेरीफाई नहीं दिखेगा, यानी कि दोस्तों यहाँ पर आपको रिफ्रेश करना पड़ेगा। चलिए मैं यहाँ पर आपको रिफ्रेश करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए रिफ्रेश हो गया है। एंड दोस्तों यहाँ पर देखिए वेरीफाई का ऑप्शन आ गया है। एंड दोस्तों यहाँ पर देखिए नीचे यहाँ पर देखिए कस्टम थंबनेल यहाँ पर नॉट इनेबल था, तो दोस्तों यहाँ पर इनेबल हो गया है। अब दोस्तों अपने वीडियो में कस्टम थंबनेल लगा सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने channel ko verify कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको कोई दिक्कत हो तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों I hope कि आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो जल्दी से लाइक कर दीजिए। और दोस्तों इस चैनल पर नए हैं तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल बटन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर इस तरह से टेक से जुड़ी वीडियो की जानकारी हमेशा मिलती रहती है। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।